सन 1986 में दूरदर्शन पर रामायण का प्रसारण हुआ था। तब Ravan की भूमिका Arvind Trivedi ने निभाई थी। Ravan के रूप में उनके अट्टहास से हर घर वाकिफ था। चलिए हम बताते हैं रामायण के Ravan यानी Arvind Trivedi 31 साल बाद आजकल कहाँ रहते हैं और क्या करते हैं। 1938 में Madhya Pradesh के इंदौर में जन्मे Arvind Trivedi पर अब उम्र का असर साफ झलक रहा है, लेकिन वे किसी न किसी रूप में Gujarati cinema से जुड़े रहे हैं। उनके करियर की शुरुआत Gujarati cinema से ही हुई थी। 79 वर्षीय Arvind Trivedi ने कई गुजराती फिल्मों में काम किया है, लेकिन असली पहचान Lankesh ने ही दिलाई। बताते हैं कि छोटे पर्दे का ये Ravan अब राम भक्त बन गया है। उनका मानना है कि इंसान कर्म यहाँ करता है, लेकिन जो भवसागर पार कर जाएगा वो भगवान बन जाएगा। रामानंद सागर से Arvind Trivedi की पहली मुलाकात भी दिलचस्प रही थी। तब रामानंद सागर को Ravan की तलाश थी। Arvind Trivedi भी ऑडिशन के लिए पहुंचे थे। बताते हैं कि Arvind Trivedi के पहले डायलॉग को बोलते ही रामानंद सागर ने उन्हें चुन लिया था। रामायण के सह निर्देशक प्रेम सागर ने भी कहा था, अरविंद को देखते ही Ravan की छवि सामने आई और हमें हमारा Ravan गुजरात में मिला। 1991 में Arvind Trivedi को साबरकांठा सीट से राज्यसभा भेजा गया था। 1996 तक वे सदस्य रहे। अब उनका ज्यादातर वक्त घर में ही गुजरता है। आज रामायण के टीवी पर प्रसारित हुए 3 दशक बीत गए हैं, लेकिन रामायण के वो किरदार हम सबकी स्मृति में हैं। उनसे हमारे बचपन की कई यादें जुड़ी हैं। टीम इंडिलिंक्स।